मूवी की शुरुआत होती है और हम एक लड़के को देखते हैं जिसका नाम जैसन होता है और वो अपनी फीलिंग को गाने के जरिए लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करता है, क्योंकि उसका ऐसा मानना होता है कि किसी को उसकी परवाह नहीं। दरअसल जैसन पढ़ाई में कमजोर होता है और उसका म्यूजिक की तरफ ज्यादा लगाव होने के चलते उसके पापा उसे नाकारा समझते हैं और उसकी बहन जोई से उसकी बात बात पर तुलना करते रहते हैं। स्कूल की छुट्टियां खत्म होती ही जेसन और जोई ये लोग वापस आ जाते हैं, जो कि शहर का टॉप कॉन्वेंट स्कूल होता है। वहीं दूसरी तरफ उसी दिन एक नए टीचर सोफी की दूसरे स्कूल से ट्रांसफर उनके स्कूल में हो गया होता है। Sister Sophie दूसरे सिस्टर से अलग रहती है। सोफी बाकी टीचर से यंग रहती है और वो काफी खूबसूरत होती है। साथ ही साथ उसका बर्ताव कुछ अलग ही होता है। दरअसल वो स्कूल के पहले दिन को Morning Prayer लिए बिना ही क्लास शुरू करने जाती है। तभी जोई उन्हें Morning Prayer के बारे में बताती है, तो वो जोई को ही Morning Prayer बोलने कहती है। क्लास के वक्त जेसन क्लास की सेरा नाम की लड़की से बात कर रहा होता है, तो सूफी नाराज हो जाती है और सेरा को जैसन से दूर करती है। स्कूल के बाद सूफी जैसन से पूछती है कि क्या सेरा तुम्हारी गर्लफ्रेंड है। जैसन बोलता है कि वह बस दोस्त है। जैसन की बात सुनकर सूफी को काफी खुशी होती है और वो वहां से चली जाती है। लेकिन अगले दिन सूफी जैसन और सेरा को किस करते हुए देखती है तो उसे काफी गुस्सा आता है। इसके चलते वो अपने हाथ में क्रॉस को इतनी जोर से दबाती है कि उसके हाथ से खून आने लगता है और वो सेरा को धमकी देती है कि वो आगे से जैसन के करीब ना जाए, नहीं तो उसके लिए अच्छा नहीं होगा। सेरा को धमकाने के बाद सूफी जैसन के पास जाती है और उसे बोलती है कि मुझे काफी बुरा लगा जब तुमने सेरा के बारे में झूठ कहा। इस वजह से वो अब उसे पनिशमेंट देना चाहती है और वो कहती है कि कॉलेज के बाद वो उसके हॉस्टल रूम में आके मिले। सूफी की बात सुनकर जेसन स्कूल के बाद सूफी से मिलने जाता है तो वो देखता है कि सूफी के रूम का दरवाजा पूरी तरह से बंद नहीं किया गया और अंदर सूफी कपड़े बदल रही होती है। अब इसके बाद जैसन वहां से भाग जाता है और हम देख पाते हैं कि ये कोई इत्तेफाक नहीं होता। दरअसल सूफी जेसन को सब दिखाना चाहती है और उसे पता था कि जेसन दरवाजे से सब कुछ देख रहा है। वो जैसन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना चाहती थी और वह कामयाब हो जाती है क्योंकि जेसन को उस रात सिर्फ सूफी के ही सपने आते हैं। और अगले दिन वीकेंड्स को घर जाने से पहले सेरा और जेसन ये दोनों बात कर रहे होते हैं। सूफी उन दोनों को देख लेती है।
और अब उसे गुस्सा आने लगता है। उसके बाद सूफी प्रिंसिपल से यह कहकर छुट्टी लेती है कि उसकी आंट बहुत बीमार है और उसे उनको मिलने के लिए हॉस्पिटल जाना है और वो वहां से सीधे जेसन के घर जाती है और उसी के घर के सामने वो कार पार्क कर देती है और वहीं पर बैठी रहती है। तभी वो कुछ सोचने लगती है और उसे लगता है कि सेरा के होते हुए वो जैसन के करीब नहीं जा सकती। जब स्कूल खुलते हैं तो सूफी सेरा की बुक में गांजा रख देती है, जिसके बाद सेरा क्लास के टाइम वो बुक ले आती है तो सूफी उसे पकड़ लेती है और ड्रग्स रखने की जुर्म में वो सेरा को स्कूल से सस्पेंड करवा देती है। पर सूफी का प्लान यहीं पर खत्म नहीं होता। वो जैसन के कमरे में भी शराब रख देती है और रूम चेक करवाने के बहाने से उसे भी पकड़वा देती है। लेकिन सूफी यहाँ पर एक गेम खेलती है। बाकी के टीचर जैसन को सस्पेंड करवाना चाहते थे, तभी सूफी बाकी टीचर्स बोलती है कि हमें जैसन को माफ कर देना चाहिए। वो कहती है कि वो आगे से जेसन पर ध्यान रखेगी। सूफी यह सब इसलिए कर रही होती है कि जेसन उसे अच्छा समझे और सूफी उसको कंट्रोल कर सके। और अब हमें सूफी की असलियत दिखाई जाती है। दरअसल सूफी का असली नाम लोरा होता है और सूफी बहुत अमीर और साइको टाइप की लड़की होती है। और जब वह इंटरनेट पर जैसन को गाते हुए सुनती है तभी से वह जैसन की दीवानी हो जाती है। इसके बाद लोरा असली सिस्टर सूफी को मार देती है और उनकी जगह स्कूल में टीचर बनकर आती है। और अब जैसन का कंट्रोल अपने हाथ में आने के बाद वो जेसन को स्कूल में ही रोक लेती है। बाकी स्कूल के बच्चे अपने अपने घर गए होते हैं। अब जेसन की सिस्टर को सूफी पर शक होने लगता है और जब लोरा को पता चलता है कि जेसन की सिस्टर उसके लिए मुसीबत बन सकती है तो वह उसे अपने रास्ते से हटाने का तय करती है और इससे पहले वह जेसन के अकेले होने का फायदा उठाती है और उसे हर वक्त इतना उत्तेजित करती है कि एक वक्त जैसन अपने आप को रोक नहीं पाता। इस बात का फायदा उठाकर लोरा रात को उसके हॉस्टल रूम में चली जाती है और इंटीमेट होते वक्त अपना और जैसन का वीडियो बना लेती है, लेकिन यह बात जैसन को पता नहीं होती। अब स्कूल चालू होने के बाद लोरा जेसन की सिस्टर को रास्ते से हटाने के लिए एक प्लान बनाती है और वह जेसन की सिस्टर को टेस्ट में जानबूझकर कम मार्क्स देती है। अब जेसन की सिस्टर उदास हो जाती है तो लोरा बोलती है कि मैं तुम्हें दूसरा मौका देना चाहती हूँ, इसलिए वह जेसन की सिस्टर को स्कूल होने के बाद वापस आने के लिए कहती है। जब स्कूल खत्म हो जाती है, लोरा जेसन की सिस्टर आने से पहले आंसर पेपर को बेंच पर रख देती है। जेसन की सिस्टर जब क्लास में आती है उसके हाथ वही पेपर लगता है।
अब लोरा चीटिंग करने के जुर्म में जेसन की सिस्टर को प्रिंसिपल के पास ले जाती है और उन्हें जेसन की सिस्टर को सस्पेंड करने के लिए कहती है, लेकिन प्रिंसिपल जेसन की सिस्टर को सस्पेंड नहीं करती। जेसन की सिस्टर का ओवरऑल स्कोर अच्छा होता है और प्रिंसिपल कहती है कि छोटी सी बात के लिए उसे सस्पेंड करना सही नहीं होगा। मगर लोरा की इस हरकत से जेसन की सिस्टर काफी भड़क जाती है। वो प्रिंसिपल से कहती है कि सिस्टर सूफी कुछ ठीक नहीं लगती और वो प्रिंसिपल को बताती है कि सिस्टर सूफी को Morning Prayer तक नहीं आती। प्रिंसिपल को लगता है कि जेसन की सिस्टर गुस्से में बोल रही होगी और इसलिए वो उसकी बातों को इग्नोर कर देती है। अब कुछ दिनों के बाद वीकेंड फिर से आता है। एक दूसरे स्कूल के प्रिंसिपल जेसन के प्रिंसिपल से मिलने के लिए आए होते हैं और ये प्रिंसिपल असली सूफी को पहचानते हैं। अब इससे पहले कि लोरा पकड़ी जाती, वो आए हुए प्रिंसिपल को देख लेती है और अपने प्रिंसिपल से ये कहकर छुट्टी लेती है कि उसकी आंट की तबीयत काफी खराब हो गई है। अब वीकेंड के दिनों में जैसन सेरा के घर पार्टी करने के लिए गया होता है और जब सेरा उसे किस करने लगती है तो उसके मन में लोरा का ही ख्याल आने लगता है और वो उसी वक्त नशे की हालत में उस पार्टी से निकल जाता है। अब थोड़ी देर बाद नशे की हालत में होने के कारण पुलिस उसे पकड़ लेती है। तभी वहां पर लोरा आती है और वो सारा मामला संभाल कर जेसन को अपने साथ एक होटल में ले जाती है। तभी जैसन समझ जाता है कि लोरा का वहां पर आना कोई इत्तेफाक नहीं था, वो उसका पीछा कर रही थी। तभी लोरा बोलती कि हाँ, मैं तुम्हारा ही पीछा कर रही थी, मैं तुम्हें काफी पसंद करती हूँ। और ये कहकर लोरा उसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करती है, लेकिन जेसन घबरा जाता है। लोरा उसे बोलती है कि उसके पास बहुत सारा पैसा है और हम दोनों कहीं दूर भाग चलते हैं। यह बातें सुनकर जैसन और भी ज्यादा घबराने लगता है और जैसन बोलता है कि वो लोरा से प्यार नहीं करता और ऐसा कहकर वहां से चला जाता है। अब लोरा गुस्से से पागल हो रही होती है। अब इसके बाद स्कूल खुलता है और लोरा किसी तरह अपने आप को कंट्रोल कर रही होती है कि तभी वो देखती है कि सेरा भी स्कूल में आई होती है। सेरा ने अपने पापा की मदद से स्कूल में वापस से एडमिशन लिया होता है। अब थोड़ी देर बाद वह देखती है कि जेसन और सेरा ये दोनों आपस में बात कर रहे होते हैं। अब लोरा का दिमाग पूरी तरह से खराब हो जाता है और अब लोरा सेरा का बाथरूम में जाकर मर्डर कर देती है और उस घटना को वो एक एक्सीडेंट का रूप देती है। फिर वो जेसन के पास जाती है और उसे कहती है कि वो उसे एक आखिरी मौका देना चाहती है। लोरा बोलती है कि अगर वो उसके पास नहीं आया तो वो उनका वीडियो इंटरनेट पर वायरल कर देगी। और जाते जाते वो जेसन को हिंट देती है कि सेरा को उसी ने ही मारा है।
अब लोरा का ये पागलपन देखकर जेसन टेंशन में आता है और वो काफी उदास रहने लगता है। मगर जेसन की सिस्टर समझ जाती है कि जेसन के साथ कुछ तो गड़बड़ है। वो जेसन से पूछती है और जेसन उसे सारी बातें बता देता है। तब ये दोनों लोरा का सच सबके सामने लाने का प्लान बनाते हैं और इधर लोरा से भी एक गलती हो जाती है। वो प्रिंसिपल से यह कहकर छुट्टी मांगती है कि जो आंट बीमार थी उनकी डेथ हो गई। इसके बाद प्रिंसिपल हॉस्पिटल में फोन करती है ताकि वो अपना दुख जाहिर कर सके, लेकिन हॉस्पिटल से उन्हें पता चलता है कि इस हॉस्पिटल में कोई सूफी नहीं आई या फिर कोई सूफी की आंट यहाँ पर एडमिट ही नहीं। जिसके बाद स्कूल खुलने पर प्रिंसिपल लोरा को अपने ऑफिस में बुलाती है और उसे अपनी सच्चाई बताने को कहती है। अब लोरा एक साइको लड़की होती है तो वो प्रिंसिपल को भी मार देती है। तो दूसरी तरफ जेसन और उसकी सिस्टर लोरा के रूम में चुपके से अंदर आते हैं और उन दोनों को लोरा के लैपटॉप से उसकी सारी सच्चाई पता चल जाती है। उन्हें ये भी पता चलता है कि असली सूफी कोई और है। और जब ये दोनों वहां से निकल रहे होते हैं तो वहां पर लोरा आती है और वो दोनों पर हमला कर देती है। और जब लोरा जेसन की सिस्टर के ऊपर हमला कर रही होती है कि तभी वहां पर प्रिंसिपल जख्मी हालत में आती है और वह लोरा को पकड़ लेती है। इसी बीच जेसन लोरा को मार देता है और ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। प्लीज दोस्तों सब्सक्राइब करें, हमें आपके प्यार की जरूरत है। कुछ सीन कॉपीराइट की वजह से इस वीडियो में अपलोड नहीं कर सकते। अगर वो सीन देखने हैं तो हमारे इंस्टाग्राम पेज को विजिट करें। इंस्टाग्राम पेज की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसी के साथ मैं आपकी दोस्त मीरा अब आपसे अलविदा चाहती हूँ। जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।